तो आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे समाकलन, integration. क्या होता है समाकलन? अवकलन की विपरीत क्रिया का नाम समाकलन है। Integration is reverse process of differentiation. अवकलन आप पढ़ चुके हैं, डिफरेंशिएशन के लेक्चर आप अपलोड किए गए हैं, आप देख चुके होंगे। कैलकुलस में अवकलन और समाकलन, डिफरेंशिएशन और integration दोनों का ही बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है, बल्कि पूरे मैथ और फिजिक्स में एक महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। समाकलन के खोज से पहले जैसे आप समझ सकते हैं इसका समाकलन की जरूरत क्या है। हम लोग जब किसी शेप की एरिया जब निकालते थे तो इस तरह की एरिया निकालना एक तरह से मुश्किल काम था, कोई फार्मूला नहीं था जिससे हम इस तरह के शेप का एरिया निकाल सके, क्षेत्रफल निकाल सके, इस तरह की आकृति का, जिसमें देखिए तीन रेखा है और एक वक्र है। तो वक्र जो कर्व्ड लाइन है इसका हम लोग अगर कोई अब एरिया निकाले जाए इस बंद वक्र का या इस पूरे का, तो इसके लिए कोई फार्मूला नहीं होता था एग्जैक्टली, और ये बहुत ही मुश्किल होता था। और ये मुश्किल बहुत समय तक रहा जब तक कि integration का खोज नहीं हुआ। Integration के खोज के बाद इसका अब समाकलन आसानी से निकाल लिया जाता है, इस तरह के शेप का भी। और उसके पहले integration से पहले क्या इसकी एरिया नहीं निकाल पाते थे? निकालते थे, छोटे-छोटे भागों में बांट करके निकालते थे। कुछ और चीजें जैसे आपने पढ़ा होगा कार्य इक्वल टू बल गुणे विस्थापन, छोटे नाइन टेंथ में पढ़े हैं, तो उसमें बल अचल रहता है और बल में विस्थापन का हम लोग गुणा कर लेते हैं कि 10 न्यूटन का बल लग रहा है, 10 न्यूटन के बल के कारण कोई पिंड 5 मीटर विस्थापित हो गया तो कितना कार्य होगा, तो उस बल द्वारा किया गया कार्य 50 जूल हो जाएगा। लेकिन बल अचर नहीं होते, सामान्यतः सामान्यतः बल जो है उसकी प्रकृति जो होती है परिवर्तनशील होते हैं। तो अगर कोई पिंड अगर यहां से यहां तक जा रहा है ए से बी तक, और डिस्टेंस में होने वाले परिवर्तन के साथ, दूरी में होने वाले परिवर्तन के साथ बल का परिमाण अगर बदल रहा है तो फिर कार्य का सूत्र कैसे लगाएंगे? विस्थापन तो आप मान लीजिए पता हो गया कि कहां से कहां जा रहे हैं, और बल का मान हर बिंदु पर अलग-अलग है, लगातार वो बदल रहा है, या तो घट रहा है या बढ़ रहा है। तो अब हम कार्य की गणना कैसे करेंगे? कौन सा बल लेंगे? यहाँ का बल लेंगे, यहाँ का लेंगे, यहाँ का लेंगे, यहाँ का लेंगे, कहाँ का बल लेंगे?
तो एक समस्या है ना, ऐसे क्वेश्चन को भी समाकलन की सहायता से, इंटीग्रेशन की सहायता से हम लोग कर लेंगे। तो इसलिए समाकलन का बहुत ही मैथ और फिजिक्स में इंपॉर्टेंट रोल है, और ये इसकी सहायता से एक तरह से हम समझ जाइए कि हम लोग उस फलन को ज्ञात करते हैं जिसका अवकलज मालूम हो। जैसे एफ एक्स का डेरिवेटिव एफ एक्स है, तो एफ एक्स का अगर हम इंटीग्रेशन करके करेंगे तो एफ, ये स्मॉल एफ एक्स मिल जाएगा। If d by dx of fx is equal to capital Fx, then integration of fx क्या होगा? इसको एंटी डेरिवेटिव भी कहते हैं, इंटीग्रेशन को एंटी डेरिवेटिव, प्रति अवकलज, यानी जिस फलन का हमको अवकलज ज्ञात हो उस ये पता कर सकते हैं समाकलन की सहायता से कि ये किस फलन का अवकलज है। स्मॉल एफ एक्स का अवकलज क्या है? Capital F x. तो फिर अगर हमको कैपिटल एफ एक्स पता है तो उसका इंटीग्रेशन कर देंगे, समाकलन कर देंगे, तो हम लोग को पता चल जाएगा कि किस फलन का ये अवकलज है। समाकलन की सहायता से हम लोग उस फलन को प्राप्त कर सकते हैं जिसका कि ये अवकलज है एफ एक्स। यानी एफ डैश एक्स पता है तो एफ एक्स निकाल लेंगे। जनरली इसको एफ डैश एक्स भी कहते हैं। अगर ये है तो इसका समाकलन कर देंगे। ये समाकलन का प्रतीक चिन्ह है, एस की तरह बना करके एस का बीच वाला हिस्सा सीधा कर देंगे तो समाकलन निकल जाएगा। ठीक है, तो समाकलन जो बेसिक इंटीग्रेशन है उसके कुछ फार्मूला हम बताने जा रहे हैं। अवकलन में जैसे 10-12 फार्मूला शुरुआत में आपने पढ़ा था, समाकलन में भी कुछ फार्मूला है। अगर आप वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो समाकलन में कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, ये तो तय मान के चलिए, हर तरह के क्वेश्चन आप लगा लेंगे, इतना हम आपको भरोसा देते हैं। लेकिन अगर आप पूरा नहीं देखेंगे, थोड़ा सा देख के ही निष्कर्ष निकाल देंगे, तब तो मुश्किल आएगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, समाकलन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये फिजिक्स में है, मैथ में भी है। कहने का मतलब मैथमेटिक्स और बायोलॉजी एलेवेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास दोनों के बच्चों के लिए, दोनों क्लास के बच्चों के लिए ही उपयोगी है। इसकी जानकारी आपको होना जरूरी है, बेसिक नॉलेज तो होना ही चाहिए।
तो समाकलन हमने जैसे पहले ही कहा कि अवकलन की विपरीत क्रिया का नाम है। पहला फार्मूला होता है x to the power n d x is equal to x to the power n plus one divided by n plus one, जहां n is not equal to minus one, और यहां प्लस सी भी होता है। समाकलन जब भी करेंगे तो प्लस सी एक कांस्टेंट जोड़ेंगे, यहां थोड़ा आगे लिख देते हैं n is not equal to minus one. अब दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन आपके मन में आ रहे होंगे कि एक सी क्यों जोड़ रहे हैं, दूसरा n is not equal to minus one क्यों लिख दे रहे हैं, n है ये, x मत समझ आएगा, n, n is not equal to minus one, ठीक है। क्या x, तो पहली बात तो आपको c क्यों जोड़ा जाता है इसको अभी बता रहे हैं, लेकिन पहले ये जान लीजिए कि n is not equal to minus one क्यों, क्योंकि अगर माइनस वन हो जाएगा तो ये नीचे जीरो हो जाएगा, हर डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा तो ये क्या होगा, अपरिभाषित हो जाएगा, डिफाइंड होगा नहीं, वन अपान जीरो, इसलिए n का वैल्यू माइनस वन नहीं हो सकता। दूसरी बात, क्या माइनस वन के लिए फिर x to the power minus one के लिए फार्मूला होता ही नहीं क्या, उसका समाकलन नहीं निकाल सकते? निकाल सकते, लेकिन ये फार्मूला अप्लाई नहीं करेंगे, उसके लिए दूसरा फार्मूला है। एन का मान फिर क्या हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, बस माइनस वन नहीं होगा, बाकी कुछ भी आप ले सकते हो, पॉजिटिव भी, निगेटिव भी, भिन्नात्मक भी, पूर्णांक भी, कुछ भी हो सकता है एन का मान, बस माइनस वन नहीं है और सब एन के किसी भी मान के लिए फार्मूला वैलिड है। और आपके मन में जो क्वेश्चन आ रहा होगा, सी क्यों ले रहे हैं, समाकलन में समाकलन दो हिस्सों में बटा है, निश्चित समाकलन, अनिश्चित समाकलन। तो अभी आप अनिश्चित समाकलन पढ़ रहे हो, अभी उस पर भी आएंगे, रोशनी डालेंगे कि अनिश्चित समाकलन निश्चित समाकलन में क्या, थोड़ा सा, थोड़ा सा उसके ऊपर चर्चा करेंगे। निश्चित समाकलन बाद में पढ़ना है, जब पूरा अनिश्चित समाकलन खत्म हो जाएगा तब आपको निश्चित समाकलन बताए जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा शुरुआत में उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। लेकिन पहले इसको हम चेक कर लेते हैं इस फार्मूले को, तब बताएंगे कि सी क्यों जोड़ रहे हैं। जैसे इसका उल्टा, जैसे इसका समाकलन यह आया है एक्स के सापेक्ष, x to the power n का इंटीग्रेशन क्या हुआ है, x to the power n plus one upon n plus one plus c, इसका आप समाकलन किए हैं तो ये मिला है। अगर इसका हम अवकलन करेंगे तो फिर वापस x to the power n मिलना चाहिए। dx मतलब x के सापेक्ष हुआ है, ठीक है। तो इसका जरा अवकलन करके देखा जाए, क्या यही आ रहा है x to the power n? अवकलन तो आपको याद होगा, पढ़े हैं, इसको अलग अलग कर लिया जाए। One upon n plus one d by d x of x to the power n plus one plus d by d x of c, constant है। One upon n plus one क्या होगा इसका derivative? N plus one x to the power n plus one minus one. याद है कि भूल गया? जितना होता है पावर उसको लिखकर उसमें एक घटा देते हैं। अब प्लस सी का क्या होगा, कांस्टेंट का अवकलज क्या होता है, जीरो। यहाँ एन प्लस वन से एन प्लस वन कैंसिल आ गया, हो गया, क्या बचा, x to the power n आ गया, हो गया। इसका अवकलन करेंगे तो ये आ गया। सारे सूत्र आप एक तरह से समाकलन के कोई भी सूत्र, कोई भी फार्मूला जो हम लिखेंगे वो अवकलन की मदद से ही लिखेंगे। अवकलन के सूत्र याद नहीं होंगे तो समाकलन में मुश्किल होगा। सी क्यों जोड़ते हैं, अभी आ रहे हैं उस पर, घबराएँगे नहीं। E to the power x का क्या होता है, डेरिवेटिव या अवकलज e to the power x ही होता है, तो इसको एंटी डेरिवेटिव कहेंगे या इंटीग्रेशन या इंटीग्रल इसको बोलते हैं। इस प्रोसेस को इंटीग्रेशन कहते हैं, ठीक है ना। जो, अ, डेरिवेटिव का एंटी डेरिवेटिव होता है, जिसका अवकलज का प्रति अवकलज होता है, उसको हम लोग समाकल कहते हैं या इंटीग्रल कहते हैं। और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, इंटीग्रेशन या समाकलन। तो e to the power x का एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, e to the power x ही होगा, प्लस सी। थोड़ा सी मन में लगाए रहे देर तक कि क्या क्यों सी आ रहा, तो और बढ़िया से समझ में आएगा। A to the power x का क्या होता है derivative, a to the power x log a base e. तो एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, a to the power x upon log a base e. आप इसका अवकलन करेंगे तो ये आ जाएगा, इसका जब आप अवकलन करेंगे तो a to the power x आएगा, चेक करके देखिएगा, ठीक है। अब थोड़ा ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन के फार्मूला लेते हैं। तो अब ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन आपको मालूम ही होगा, यहां लिख दे छोटा सा, n is not equal to minus one, आप तो समझ ही गए हो। साइन एक्स का क्या होता है, कास एक्स। साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, कास एक्स। डेरिवेटिव या अवकलज या अवकल गुणांक या डिफरेंशियल कोएफिशिएंट एक ही बात है। थोड़ा बहुत इंग्लिश वर्ड रहेगा तो आप उससे घबराएँगे नहीं। तो साइन एक्स का डेरिवेटिव कास एक्स है, तो कास एक्स का क्या होगा। अच्छा एक चीज और आपको यहाँ बता दें, चौथा लाग एक्स का क्या होता है डेरिवेटिव, वन अपान एक्स। तो वन अपान एक्स का क्या होगा, log x plus c. तो फार्मूला पूरा लिख लें तब सी के बारे में आएंगे। और देखिए वन अपॉन एक्स को आप x to power minus one लिख सकते हैं ना, तो x to the power minus one, जब हमने कहा था कि माइनस वन रहेगा एक्स पे पावर माइनस वन, तो कौन सा फार्मूला लगाएंगे? ये नहीं लगाएंगे, ये लगाएंगे। एन का वैल्यू अगर माइनस वन है तो ये फार्मूला लगाएंगे, और कुछ भी हो तो ये फार्मूला लगाएंगे, इसका ध्यान रखे रहेंगे। साइन एक्स का क्या होता है डेरिवेटिव? कास एक्स, तो कास एक्स का एंटी डेरिवेटिव यानी कि इंटीग्रेशन क्या होगा? Sine x plus c. अब कास एक्स का क्या होता है? माइनस साइन एक्स डेरिवेटिव, तो साइन एक्स का एंटी डेरिवेटिव यानी कि समाकलन क्या होगा? Minus cos x plus c. Integral of sine x d x is equal to minus cos x. Tan x का क्या होता है? टेन एक्स का होता है डेरिवेटिव सेक स्क्वायर एक्स, तो एंटी डेरिवेटिव क्या होगा सेक स्क्वायर एक्स का? टेन एक्स का जब अवकलन करते हैं तो सेक स्क्वायर एक्स मिलता है, तो सेक स्क्वायर एक्स का जब समाकलन करेंगे तो क्या मिलेगा? Tan x. देखिए इसका कोई अपना फार्मूला नहीं, सब उसको उल्टा करके लिख रहा है। काट एक्स का अवकलन करते हैं तो क्या मिलता है? माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, तो कॉसेक स्क्वायर एक्स का समाकलन करेंगे तो क्या मिलेगा? Minus cot x plus c. Sec x का अवकलन करते हैं तो क्या मिलता है? उसका अवकलन क्या होता है? Sec x into tan x, तो इसका इंटीग्रल क्या होगा? Sec x into tan x का समाकलन क्या होगा? Sec x plus c. Cosec x का क्या होता था? जब कॉसेक एक्स का अवकलन करते थे तो उसका अवकलज या अवकल गुणांक क्या मिलता था? Minus cosec x into cot x. तो जब cosec x into cot x का समाकलन करेंगे तो इसका इंटीग्रल क्या मिलेगा हम लोग को? माइनस कॉसेक एक्स, माइनस तो इधर कर देंगे, प्लस सी। ये जस्ट अपोजिट प्रोसेस है, हमने पहले ही कहा कि integration is just opposite process of differentiation. सारे सूत्र देखिए उसी से निकाले गए, इसका अपना कोई अपना खुद से सूत्र, जैसे सेक एक्स का नहीं है समाकलन, टेन एक्स का नहीं है, कॉसेक एक्स का समाकलन नहीं है, सेक एक्स का नहीं है, देख रहे हैं ना। तो क्या सेक एक्स का समाकलन होता ही नहीं? होता है, लेकिन उसका सूत्र नहीं है, अभी बाद में उसको पढ़ेंगे कैसे निकालेंगे। फिलहाल आपको इन 10 फार्मूले से काम चलाना पड़ेगा। शुरुआत यहां से करते हैं। अब जैसे x to the power five का समाकलन कर रहे हो आप, तो क्या मिलेगा अगर एन का वैल्यू फाइव है? सी पे आएँगे, घबराएँगे नहीं। क्या हो जाएगा? X to the power five plus one upon five plus one, यानी कि x to the power six upon six. अब प्लस सी तो लिखेंगे ना, प्लस सी को तो लिखते रहना है। X to the power minus eight, x पे घात कितना है? ऋण आठ। कैसे होगा इसका समाकलन बताइए? X, x to the power minus eight plus one upon minus eight plus one plus c equal to क्या हो जाएगा? X to the power minus seven upon minus seven plus c रहेगा। कुछ और ले लेते हैं एक्स का वैल्यू, एन का वैल्यू। बाकी सब फार्मूले में कुछ खास नहीं, मेन यही है एन का मान बार बार चेंज होगा। फार्मूला आप नोट कर लेंगे और अगर अवकलन याद है तो फार्मूला ऐसे भी आपको आसानी से कर सकते हो। X to the power one by two है और इसका हमको समाकलन करना है तो कैसे करेंगे? X के सापेक्ष x to the power one by two का x के सापेक्ष हमको समाकलन करके ज्ञात करना है। इसका समाकल क्या होगा, इंटीग्रल क्या होगा, कैसे निकलेगा, तो क्या करेंगे? X to the power n plus one upon n plus one, x to the power three by two divided by, ये भी क्या हो जाएगा थ्री बाई टू, टू ऊपर चला जाएगा तो two x to the power three by two upon three. ये तो पता है ना कौन ऊपर जाएगा। ये बेसिक जो फ्रैक्शन होता है, भिन्न होता है, उसका बेसिक नॉलेज आपको होना चाहिए कि अंश क्या है, हर क्या है। अगर अंश ये है, हर ये है तो टू ऊपर जाएगा, और अगर अंश ये है, हर ये है तो फिर थ्री और टू नीचे रहेंगे। ये तो पता होना चाहिए, फोर्थ फाइव फिफ्थ क्लास में है ये, उस पर अभी ज़्यादा नहीं आ रहा है, अगर प्रॉब्लम होगा तो उसको भी बता दिया जाएगा, थर्ड फोर्थ क्लास का चीज़ें। प्लस सी, प्लस सी छूटा हुआ है, प्लस सी लिख देंगे। अब देखिए क्यों सी लगाते हैं, अब इसको समझिए। आपके मन में बार बार आ रहा होगा कि सर टालते जा रहे हैं, सी बता नहीं रहे हैं, क्यों लिख रहे हैं, हर जगह सी लिखते जा रहे हैं। तो बच्चे सीखने के बजाय जो बताया जाता है उसको नहीं सीखते, वो सारा ध्यान उसी पर रह जाता है, ये सी क्यों आ जा रहा है। देखिए हमने जैसा बताया कि अवकलन की विपरीत क्रिया का नाम समाकलन है। अगर आप एक्स स्क्वायर का अवकलन करते हो तो क्या मिलेगा? Two x. अगर आप एक्स स्क्वायर प्लस टू का अवकलन करोगे तो क्या मिलेगा बताइए? इसका अवकलन, अवकलन तो आप पढ़ चुके हो ना, एक्स स्क्वायर का टू एक्स होगा और वन का क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा, यानी फिर टू एक्स। अगर आप एक्स स्क्वायर प्लस फाइव का अवकलन करते हो तो क्या मिलेगा? टू एक्स ही मिलेगा। अब जरा समाकलन करके देखिए, टू एक्स का समाकलन क्या होगा, समाकल उसका क्या होगा, इंटीग्रल क्या होगा? समाकलन करेंगे तो पता चल जाएगा। एक्स के सापेक्ष समाकलन करते हैं तो इसका इंटीग्रल या समाकल पता चल जाएगा कि क्या होगा। देखिए two x d x, two constant rule से बाहर चला जाएगा। कांस्टेंट रूल पता है ना, जैसे अवकलन में वैसे समाकलन में भी होता है, कांस्टेंट को बाहर लेके चले जाते हैं। बच गया x d x, formula number one ही, एक्स पे पावर वन है तो क्या हो जाएगा, x to the power one plus one upon one plus one हो गया। अगर हम सी नहीं लिखते हैं तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर आ गया। बोलिए अब ये कैसे पता चलेगा, हम इसका भी अवकलन कर रहे हैं तो टू एक्स, इसका भी अवकलन कर रहे हैं तो टू एक्स, इसका भी कर रहे हैं तो टू एक्स। तो ये कैसे पता चलेगा कि यहाँ वन था कि फाइव था कि जीरो था? यहाँ प्लस जीरो कह सकते हो आप, यहाँ कांस्टेंट कितना है, जीरो है, तो इसीलिए इसमें सी ऐड कर देते हैं। सी ऐड कर देंगे तो इसमें जो कांस्टेंट होगा, अब इसका आंसर क्या आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस सी। अब सी का वैल्यू इस केस में क्या हो गया, जीरो, इस केस में क्या हो गया वन, इस केस में क्या हो गया फाइव। तो वो जो वैल्यू आएगा सी का, इसको एडजस्ट कर लेगा, जो ये कमी आ रही थी उस कमी को पूरा कर देगा, क्योंकि ये कांस्टेंट को पकड़ नहीं पाएंगे आप। जब रिवर्स करेंगे, जब समाकलन करेंगे तो सी का मान क्या था, फाइव था कि वन था कि जीरो था कि नहीं था, इस चीज़ की को आप पकड़ नहीं पाओगे, तो इसलिए सी लिख देते हैं। अब जो उसका वैल्यू होगा उसको रख देंगे। सी का वैल्यू आप ज्ञात भी कर सकते हो, उसमें कुछ कंडीशन दिया रहता है तो सी का वैल्यू निकल भी जाता है, लेकिन अब आप लोग क्या करेंगे, अभी बस हर जगह सी लिख देंगे, ठीक है। तो यही चीज़ है, इसीलिए सी लगाते हैं। बाकी अब आप समाकलन सीख गए, अब कुछ खास नहीं है, क्वेश्चन लेकर के आपको बता रहे हैं। जैसे Five x square three x cube seven root x plus eight. एक क्वेश्चन भी समझ जाएंगे, हो जाएगा। इसका इंटीग्रेशन करना है, क्या करेंगे, पहले सबको अलग अलग कर दीजिए जैसे अवकलन में करते थे। Five x square d x, three x cube d x, seven x to the power one by two होगा ना, d x plus eight only d x, केवल डी एक्स होगा। फाइव एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब बाई थ्री, बोलिए सही है, दो में एक जोड़ेंगे तीन, three x to the power four by four plus seven, half में वन जोड़ेंगे three by two upon three by two plus eight, one का क्या होगा एक्स प्लस सी। अब सब में सी अलग अलग नहीं जोड़ेंगे, एक ही सी लास्ट में जोड़ देंगे, सारे सी को एडजस्ट करेगा। ये नहीं, अब चारों अवकलन एक बार करना है, एक, एक, एक ही क्वेश्चन में चार इंटीग्रल निकालना, तो हर C one C two C three C four नहीं करने की जरूरत है, एक सी लिख देंगे, सबको एडजस्ट कर लेगा वो। देखिए आप एक चीज और जान लीजिए, एक्स का अवकलन क्या होता था वन, तो वन का समाकलन क्या होगा, उसका इंटीग्रल क्या होगा, उसका समाकल क्या होगा, एक्स होगा, इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब थोड़ा सा चर्चा हम डेफिनिट इंटीग्रल और इनडेफिनिट इंटीग्रल, निश्चित समाकल और अनिश्चित समाकल पे करते हैं। निश्चित समाकलन में क्या होता है, x के वैल्यू दिए रहते हैं। ये देखिए one to four integration of या integral of x square d x, इस, इसमें x का वैल्यू लोअर लिमिट क्या है वन, अपर लिमिट क्या है फोर है। और अनिश्चित समाकलन में x के वैल्यू नहीं दिए रहते हैं। जो निश्चित समाकलन होता है उसका आंसर एक नंबर के रूप में आएगा, अनिश्चित समाकलन का जो आंसर आएगा वो x के पदों में आएगा, प्लस साथ साथ उसमें c लगा रहेगा। अब जैसे इसका क्या होगा, कैसे करेंगे निश्चित समाकलन में, करने का तरीका वैसे ही रहता है। जैसे एक्स स्क्वायर का क्या होगा समाकलन, x cube by three one two four, करने के बाद ब्रैकेट लगा के इधर लिखेंगे वन टू फोर। और उसके बाद क्या करते हैं, ध्यान से समझिएगा, x के जगह पे चार लिख देंगे, फिर माइनस एक लिख देंगे। अपर लिमिट पहले लिखते हैं, फिर लोअर लिमिट लिखते हैं, और बीच में माइनस करते हैं। x के स्थान पर पहले अपर लिमिट then minus करके लोअर लिमिट। तो क्या हो जाएगा, four cube minus one cube upon three, four cube कितना होगा sixty four minus one upon three, ये कितना हो गया सिक्सटी थ्री अपान थ्री, यानी कि ट्वेंटी वन। आंसर देखिए एक नंबर के पदों में आया, और इसका आंसर देखिए क्या हो गया x cube upon three plus c.
तो ये निश्चित समाकलन की भी जरूरत पड़ती है। जब पूरा अनिश्चित समाकलन आप पढ़ लेंगे तो निश्चित समाकलन आप पढ़ेंगे। लेकिन शुरुआत में हमने एक एक क्वेश्चन ऐसे ले लिया कि आपको अगर कभी लिमिट लगा रहे, लिखा रहे तो आप परेशान मत होइएगा, वैसे ही समाकलन करिएगा और फिर जब समाकलन हो जाएगा तो x के स्थान पर पहले अपर लिमिट रखेंगे, माइनस लोअर लिमिट रखेंगे, और कुछ खास नहीं है उसमें। बाकी सब जो होगा तो निश्चित समाकलन के जब प्रॉपर्टी पढ़ेंगे तो उससे क्वेश्चन रिलेटेड करेंगे। अब कुछ क्वेश्चन आपको लेते हैं समझाने के लिए। देखिए, five e to the power x, seven upon x, three sine x minus x to the power one by three plus eight. इसका समाकलन करना है, कैसे करेंगे? आप बहुत आसानी से कर लेंगे। पहले सबको अलग अलग कर दीजिए, कांस्टेंट रूल्स और एडिशन रूल, जितने फलनों का समाकलन है सबको अलग अलग कर दो। देखिए ये हो गया seven one upon x d x, three sine x d x minus x to the power one by three d x plus eight बाहर ओनली डी एक्स। सब अलग अलग हो गए। अब ध्यान दीजिए, e to the power x का क्या समाकलन होता है? E to the power x plus c, एक ही तो लिखेंगे, बार बार नहीं लिखेंगे। सेवन वन अपान एक्स का क्या होता है? लाग एक्स। ध्यान दीजिएगा, x to the power minus one हो जाएगा। और कुछ बच्चे बार बार कहने के बावजूद भी समझते नहीं है, जब भी माइनस वन आता है तो लिख देते हैं माइनस वन प्लस वन और x to power zero upon zero, बिल्कुल गलत हो जाएगा। ये होता ही नहीं, n equal to minus one के लिए फार्मूला अप्लाई नहीं होता, उसके लिए क्या होता है? लाग एक्स। अगर ये कर देंगे तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। साइन एक्स का, अब ये अवकलन वाला फार्मूला मत लिखिएगा, डिफरेंशिएशन का। साइन एक्स का अवकलज होता है कास एक्स, लेकिन इंटीग्रल जो होता है, इंटीग्रल ऑफ साइन एक्स जो होता है वो क्या होता है? माइनस कास एक्स होता है। माइनस, कुछ लोग सब समझने के बाद भी कहते हैं अच्छा ये कैसे माइनस आ गया, अभी अभी फार्मूला सब लिखवाए हैं, फार्मूला है वो x to the power one by three, तो क्या हो जाएगा one by three plus one upon one by three plus one plus eight into x, और लास्ट में एक सी जरूर लिख दीजिए। आप हर जगह सी वन सी लिख सकते हैं, C one C two C three C four C five, कई ठो सी लिख करके फिर सबको ऐड करेंगे तो एक कांस्टेंट ही होगा, तो इससे एक ठो सी लिख देंगे पर्याप्त है। चाहे तो हर जगह भी लिख सकते हैं उसको, उससे गलती नहीं हो जाएगा। यहाँ plus C one plus C two plus C three plus C four plus C five plus C five और फिर सबको जोड़ करके एक सी करिए, तो उससे बढ़िया कि क्या जरूरत है हर जगह लिखने की। सेवन लाग एक्स minus three cos x, ये क्या हो जाएगा x to power four upon three, और फिर फोर अपान थ्री ये भी होगा, plus eight x plus c. अब ये थ्री ऊपर चला जाएगा बस, और कुछ नहीं, हो गया आंसर। बोलिए कोई दिक्कत? अब तो आप सब समझ गए, अब आपको कुछ खास समझाना नहीं। और एक आध क्वेश्चन ले लीजिए, Sec square x plus five x to the power three, क्या करेंगे? सेक स्क्वायर एक्स का क्या होगा? पहले इसको अलग अलग लिख दीजिए, sec square x d x, sec square x का क्या होता है इंटीग्रेशन टेन एक्स। बाकी सब फार्मूला बस टेबल में से देख करके लिख देना है। एक्स क्यूब का x to the power four divided by four plus c. कैसे? तीन में हमने एक जोड़ा है, एक्स टू the power N का क्या होता है x to the power n plus one upon n plus one. बार बार इसी फार्मूले पे जो क्वेश्चन होंगे होंगे, बाकी तो फार्मूले को बस देख करके लिख देना होता है, थोड़ा बहुत दिमाग इसी में लगाना होता है, बाकी कुछ खास होता नहीं। कभी-कभी कुछ ऐसे भी आ जाएंगे जैसे आप फार्मूला नहीं रहेगा, जैसे, आ, टेन स्क्वायर एक्स का आ गया। अब टेन स्क्वायर एक्स का आएगा तो आप कहेंगे ये तो फार्मूला है ही नहीं, इसका तो सरल नहीं लिखवाया नहीं, तो थोड़ा बहुत दिमाग लगाकर कर सकते हैं। टेन स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, sec square x minus one होता है कि नहीं? ट्रिग्नोमेट्री नाइन टेंथ क्लास में पढ़े हैं और यहाँ भी बेसिक ट्रिग्नोमेट्री में बताया गया है। अब दोनों को अलग अलग कर दीजिए या फिर ऐसे डायरेक्ट कर दीजिए। सेक स्क्वायर एक्स का क्या होता है टेन एक्स, या अलग अलग कर लें, अभी शुरुआत है। Sec square x d x minus one d x. अब क्या हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स का टेन एक्स अब माइनस डी एक्स का x plus c. D x का हमेशा एक्स होगा क्योंकि एक्स का अवकलज वन होता है तो वन का समाकल क्या होगा एक्स होगा। तो इस तरह से हो गया ये। अब कुछ क्वेश्चन आपको घर के लिए देते हैं, आप घर पे प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन, सेकेंड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन है, Eight sec square x plus, चलिए प्लस ही लिख देते हैं, five sine x plus seven a to the power x. बस क्वेश्चन नंबर फोर हो गया। Five e to the power x, seven x to the power minus three, four cosec square x plus ten, और ये डी एक्स लिखेंगे, एक्स के सापेक्ष समाकलन कर, इसको हम लोग को करना है। इस, इस प्रक्रिया को कहते हैं समाकलन, जैसे ना समाकलन करिए, और ये इंटीग्रल होता है, समाकल होता है, ठीक है ना। इसका हम लोग समाकल निकाल रहे हैं, जो निकालेंगे आप इंटीग्रल। और एक क्वेश्चन लिख दे रहे हैं, पांच क्वेश्चन हो जाएं तो अच्छा लगेगा। तो three sec x into tan x plus seven cosec square x, बस ये पांच क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए दिया गया है। आप इसको घर पे प्रैक्टिस करेंगे, फिर नेक्स्ट वीडियो में और सारे क्वेश्चन लेकर के आपको समझाए जाएंगे। इतना अगर आप कर लेते हो तो आप समझ लीजिए कि इंटीग्रेशन की गाड़ी स्टार्ट हो गई। अभी चलाएंगे अगले लेक्चर से, गाड़ी स्टार्ट तो होनी चाहिए। यहाँ से आपकी गाड़ी स्टार्ट हो गई, अब धीरे धीरे आपको गियर बदल करके स्पीड बढ़ाता जाएगा, बढ़ाएंगे हम लोग। इतना आप समझ जाइए, फिर आपको आगे कहीं दिक्कत नहीं आने वाली है। जैसे जैसे आप लेक्चर एक एक लेक्चर देखते जाओगे, आपको इंटीग्रेशन में कहीं प्रॉब्लम आती आएगी नहीं, ठीक है। Thank you.